हंड्रेड परसेंट ये पेपर में आएगा, हंड्रेड परसेंट कोरे कागज पे लिखवा लो, साल के अंत में बात करेंगे कि आया नहीं आया। एमसीक्यू फॉर्मेट में आएगा तो वो बोलेंगे इस इक्वेशन का इन चारों में से कौन सा सॉल्यूशन है। तो वन मार्क में पूछ सकता है पिछला क्वेश्चन, और टू मार्क्स थ्री मार्क्स में तो आता ही आता है। ये मान के चलो इस प्रकार का पेपर में आपका हंड्रेड एंड परसेंट आएगा। ये वाला क्वेश्चन आपके यूटी, पीटी, मिड टर्म कहीं पर भी अगर नहीं आया इस प्रकार का क्वेश्चन, तो भैया मैं पढ़ाना छोड़ दूं। हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत आप सभी का science and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज से हम लोग अपनी नाइन्थ क्लास की जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं। नाइन्थ क्लास के मैथमेटिक्स का ONE SHOT अब यहां पर आपको मिलना शुरू हो जाएगा। मैं स्टार्ट कर रहा हूं अपनी इस जर्नी को, हमारी इस जर्नी को linear equation in two variables, यानी चैप्टर नंबर फोर। ये चैप्टर बहुत आसान सा चैप्टर है और कम मेहनत में ज्यादा स्कोर आ जाता है। हल्का सा इसके अंदर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री लगता है, which is very easy topic. अब ये वाला टॉपिक मैंने एक बारी, अब मैं आपको दिखाता हूं, मैंने आठ मिनट में भी पढ़ा रखा है और छब्बीस मिनट में भी पढ़ा रखा है। तो ये दो लेक्चर साथ साथ ही डले थे, ये आप जाकर देख सकते हो हमारी प्लेलिस्ट में। हमारे मतलब एक साल पहले अगर आप ओल्डेस्ट वीडियो में जाकर देखोगे तो आपको ये दो लेक्चर मिलेंगे। अगर आपको ये चैप्टर ऑलरेडी आता है तो जल्दी से आप इसको रिवाइज कर लोगे आठ मिनट की वीडियो देखकर, यानी चार मिनट टू एक्स पे देख लो। और अगर आपको ये चैप्टर नहीं आता कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, तो आप जाकर देख सकते हो। इतना ज्यादा ये चैप्टर हमारे चैप्टर नंबर फोर पे नहीं लगता, पहले लगता था जब ग्राफ बनाना होता था, लेकिन अब इतना ज्यादा अप्लाई नहीं होता। देखना चाहो तो देख सकते हो। मैं इस साल चैप्टर नंबर थ्री का ONE SHOT नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि वो बहुत इजी टॉपिक है, बेहद इजी टॉपिक है और कोई अच्छे क्वेश्चन भी उसके अवेलेबल नहीं है। सारे एक्स्ट्रा और जो एनसीईआरटी पोर्शन है वो सारा यहाँ पर मैंने इन दोनों लेक्चर्स में कवर कर रखा है, जाकर आप देख लो। चलो अब हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं linear equation in two variables. Got it? क्या होता है इसको जानने से पहले मैं आपको एक बात और बता दूं, चैनल तो आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया तो भैया कर लो। और आपको इस पूरे लेक्चर की और आने वाले हर एक सब्जेक्ट के लेक्चर की जो पीपीटीज हैं, नोट्स हैं या कोई भी इंपॉर्टेंट जानकारी है वो आपको इस Telegram पर मिलेगी। Telegram science and fun nine tenth eleven twelfth, जाकर आप उसे सब्सक्राइब कर लो, फॉलो कर लो, वहां पर आपको बहुत सारे अपडेट्स मिलेंगे। और मैं तुम्हारा भाई यानी Ushank Ghai आपको इंस्टाग्राम पे भी पढ़ाता हूं, तो मेरी इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, घई Ushank मेरी आईडी है, वहां जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर भी मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रील्स के फॉर्मेट में पढ़ाता हूँ, ठीक है जी। चलो तो आज से आपकी पढ़ाई शुरू करते हैं linear equation in two variables. बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है। देखो लीनियर का मतलब क्या होता है, पहले तो हम ना चैप्टर के नाम की चीरफाड़ कर लेते हैं एक बारी, ठीक है ना। तो लीनियर का मतलब होता है एक ऐसी चीज जिसकी हाईएस्ट पावर यानी जो डिग्री होती है वो वन होती है। देखो डिग्री का मतलब क्या होता है, हाईएस्ट पावर।
हाईएस्ट पावर, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखता हूं four x square minus three x plus one equals to zero, तो इसकी डिग्री हो जाएगी टू। अगर मैं लिखता हूं nine x cube minus four x square plus seven x minus seven equals to zero, तो इसकी डिग्री हो जाएगी थ्री। वैसे देखो पावर तो बहुत सारी है, थ्री भी है, टू भी है, वन भी है, लेकिन जो हाईएस्ट पावर होती है उसको हम डिग्री कहते हैं। अब यहां पर डिग्री है थ्री, तो हमें ऐसी इक्वेशन बनानी है जिसकी डिग्री क्या होगी, वन, हाईएस्ट पावर वन होगी। ठीक है जी। अगर इक्वेशन की बात हो रखी है तो यहां पर ऑब्वियस सी बात है एलएचएस और आरएचएस आपस में क्या होंगे, बराबर। दो दो वेरिएबल। अब देखो वेरिएबल जो होता है वो जनरली ए टू जेड से लिया जाता है, और उसके अंदर भी अगर मैं आपको स्पेसिफाई बोल दूं तो पूरे चैप्टर के अंदर जनरली आपको एक्स एंड वाई नजर आएगा। ठीक है जी। जनरली हम लोग एक्स और वाई ही देखते हैं क्वेश्चंस में, चाहे इस साल की बात कर लो चाहे अगले साल की बात कर लो। सही है। हायरार्की समझ लो। आप लोगों ने पहले बचपन के अंदर एक टॉपिक पढ़ा था, that is linear equation in one variable. ठीक है। आज हम सीखने जा रहे हैं linear equation in two variable, और टेंथ स्टैंडर्ड का चैप्टर नंबर थ्री आएगा pair of linear equation in two variable. तो ये चैप्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है अगले साल के लिए भी। अब अगर मैं बात करूं कि इसकी बेसिक फॉर्म क्या होती है, बेसिक फॉर्म बोल लो, बेसिक स्ट्रक्चर कह लो, स्टैंडर्ड फॉर्म कह लो, वो होती है बच्चों a x plus b y plus c equals to zero. अब मेरी बात ढंग से समझना, कमर सीधी कर लो, ये बात समझ में आ गई तो चैप्टर लगभग पैंतीस परसेंट चालीस परसेंट खत्म हो जाएगा। सबसे पहली बात तो चैप्टर का नाम लीनियर। अब देखो इनकी जो सबसे बड़ी पावर है वो क्या है बेटा, वन है। चेक करो, पावर कुछ नहीं होती तो क्या होती है, वन। तो एक बात और याद रखेंगे, पूरी नाइन्थ स्टैंडर्ड में हर एक चैप्टर में लगभग लगभग मैं एक बात बोलूंगा, सबका मालिक एक। सबका मालिक एक का मतलब है जब आगे कुछ नहीं होता तो वन, ऊपर कुछ नहीं होता वन, नीचे कुछ नहीं होता तो वन, सबका मालिक एक। अब यहाँ पे पावर नहीं है तो वो क्या है बेटा, वन है। अब मेरी बात समझो, अब एक्स और वाई तो वेरिएबल है और ए बी सी कॉन्स्टेंट्स हैं। ए बी सी क्या है बेटा, दोबारा लिखते हैं साफ साफ, नोट्स बनाने बहुत जरूरी। A B C are constants, constant मतलब कोई भी रियल नंबर हो सकता है। और एक्स एंड वाई जो है बेटा वो दोनों क्या है, आर वेरिएबल्स। ठीक है, अब उन वेरिएबल की पावर क्या है बेटा, अब उनकी वेरिएबल की पावर क्या है, वन। तो ये एक ऐसी linear equation, इक्वेशन यानी इक्वल्स टू का साइन है, जिसकी हाईएस्ट पावर क्या है बेटा, वन है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे हम लिखते हैं three x plus four y plus seven equals to zero, ये एक linear equation in two variable है, दो वेरिएबल x और y। और देखो एग्जाम्पल के तौर पर four x minus seven y minus thirteen equals to zero, ये भी एक एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल के तौर पर two by three x minus four by seven y minus seventeen equals to zero, ये भी एक linear equation in two variable का बहुत प्यारा एग्जाम्पल है। अब यहां पर जो सबसे पहला टास्क होता है हर एक बच्चे के आगे, वो ये होता है कि एक linear equation in two variable की स्टैंडर्ड फॉर्म याद करना और ये चुन पाना कि ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है। समझो, जो x का पड़ोसी यानी कोफिशिएंट, मैथमेटिकल लैंग्वेज बात करोगे तो कोफिशिएंट, तुम्हारे भाई की भाषा में बात करोगे तो पड़ोसी। तो x का जो कोफिशिएंट है यानी x का जो पड़ोसी होता है वो हमेशा a होता है। Y के साथ जो नंबर होता है कांस्टेंट होता है वो हमेशा b होता है, कोफिशिएंट b यानी पड़ोसी b होता है। और जो अकेला होता है जिसके साथ ना x है ना y है, वो कौन है बेटा? C होता है भाई साहब। चलो जी, तो यहां पर अगर हम बात करें बच्चों, यहां पर हम बात करें तो इस क्वेश्चन में हमारे एक ही, जहां बैठे हो जिस हालात में बैठे हो चिल्लाकर बोलना है, ठीक है ना। तो x का पड़ोसी क्या हो गया यहां पर? तीन, हुआ कि नहीं हुआ? Y का पड़ोसी यहां पर क्या हो गया भैया? चार, और जो अकेला है c वो क्या हो गया? सात। तो a, b और c की वैल्यू हमारे पास यहां पर आ गई है। अब इधर अगर हम बात करें a की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा? फोर, b की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा यहां पर? माइनस सेवन, b की वैल्यू क्या हो जाएगी? माइनस सेवन, साइन भी देखना है। और c की वैल्यू क्या हो जाएगी? माइनस थर्टीन। ये वाला आप मुझे अभी फिलहाल कमेंट करके बताओगे कि मेरा ए बी सी की वैल्यू क्या है, कि ताकि मुझे पता चलता रहे बच्चे पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे। गॉट इट, ठीक है जी, इतना क्लियर हो गया। आगे देखते हैं। अब इसके ऊपर पूरा का पूरा एक प्रश्न है जो आपको ध्यान से देखना है और आपको उसको कन्वर्जन करना है। देखो, write each of the following equations in the form of this. तो पहले तो आपको क्या करना है, स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है। उसके बाद indicate the value of A B C in each of the following case. तो बेटा देखो, अभी तो ये इधर है, कांस्टेंट इधर लेकर आना पड़ेगा। तो ये आया two x plus three y minus four point three seven equals to zero. तो ये तो बेटा हमने बना दी एक standard form, that is basic form. अब मेरे ए की वैल्यू क्या है बच्चों? टू आ गई। बी की वैल्यू क्या हो गई? थ्री। सी की वैल्यू हो गई माइनस फोर पॉइंट थ्री सेवन। अब वीडियो को यहीं पॉज करो। पॉज करने के बाद ये चारों के चारों जो पार्ट हैं ये करो, फिर चेक करना। ठीक है जी? चलो, अब देखो सब कुछ इधर लेकर आना पड़ता है, x फिर y, ये हो गया minus under root three y minus four equals to zero. पहला काम तो है सबको यहीं ले आओ, ए की वैल्यू। अब देखो x के साथ कुछ नहीं है तो सबका मालिक एक, तो आगे कुछ नहीं है तो वन। अब b की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस अंडर रूट थ्री, और c की वैल्यू हो जाएगी बच्चों माइनस फोर। इधर आते हैं, या तो इसको यहां पर लेके जा सकते हो या इसको वहां पर लेके जा सकते हो, एक ही बात है। अब बच्चे बोलेंगे सर आंसर तो अलग अलग आएगा, आओ समझते हैं। देखो अगर मैं इसको वहां लेके जाता हूं, या देखो सबसे पहले हम क्या कर रहे थे, इसको यहां लेकर आ रहे थे, minus five x plus three y plus four equals to zero. हमने क्या किया, इस वाली सारी टर्म्स को मैं यहां ले आया। अब मेरे ए की वैल्यू क्या हो गई, माइनस फाइव, बी की वैल्यू क्या हो गई थ्री, और सी की वैल्यू हो गई बच्चों फोर। सही है। लेकिन सर क्या हम ऐसे कर सकते हैं भैया जी, क्या कर सकते हैं, इसको यहां ले आओ, zero is equals to four को इधर लेके जा सकते हो, five x minus three y minus four. अब हमारे ए की वैल्यू फाइव आ गई, बी की वैल्यू माइनस थ्री आ गई और सी की वैल्यू माइनस फोर आ गई। अब देखो कौन सा आंसर ठीक है, आंसर इस दोनों आंसर मजेदार है। देखो यहां माइनस फाइव है, यहां फाइव है, यहां थ्री है, यहां माइनस थ्री है, यहां फोर है, यहां माइनस फोर है। तो अगर आप एल एच एस को आर एच एस में लेके जाते हो और आर एच एस को एल एच एस में लेकर आते हो तो आपका ए बी और सी में साइन का प्रॉब्लम कह लो, साइन इंटरचेंज हो जाएंगे, साइन अपोजिट आ जाएंगे। ये माइनस फाइव है तो हमारा यहां पर क्या आ रहा है फाइव, दोनों ही वैलिड है। हाँ ऑब्वियसली बात है वो गलत हो जाएगा अगर ए माइनस फाइव है यहाँ फाइव है, ये थ्री है और यहां पर भी थ्री आ रहा है, वो तो गलत हो जाएगा। सबके साइन क्या होने चाहिए अपोजिट, दोनों के दोनों ठीक है, दोनों में से कोई भी एक काम करके पेपर में आ सकते हो। इस पर आते हैं two x is equals to y. अब देखो टू एक्स ये यहां जाएगा इज इक्वल्स टू जीरो। अब देखो हमारे पास तो कोई कांस्टेंट है ही नहीं, कोई नंबर ही नहीं है। ए है हमारे पास टू, बी है हमारे पास माइनस वन, लेकिन सी हमारे पास है ही नहीं। ठीक है जी, जब सी नहीं है तो जीरो। अच्छा थोड़ा सा लेवल और ऊपर बढ़ाऊं बच्चों, हमारी एनसीईआरटी तो इतना ही बेसिक लेवल रखती है, लेकिन अगर लेवल और ऊपर बढ़ाऊं, जैसे three x is equals to nineteen आ गया। अब यहां पर आपको कहीं y नजर नहीं आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, three x plus zero y ये इधर आ जाएगा minus nineteen equals to zero. अब आपके पास y नहीं था तो उसके साथ क्या लग गया बेटा, जीरो लग गया।
हमारे ए की वैल्यू आ गई प्यारे बच्चों थ्री, बी की वैल्यू आ गई जीरो और सी की वैल्यू प्यारे बच्चों क्या आ गई माइनस नाइनटीन। इसी प्रकार से अगर मैं एक सिक्स्थ पार्ट लूं, seven y minus nine equals to zero. अब यहां x नहीं है आपके पास, zero x plus seven y minus nine equals to zero आया। अब हमारे ए की वैल्यू क्या हो गई जीरो, बी की वैल्यू क्या हो गई सेवन और सी की वैल्यू हो गई बच्चों माइनस नाइन। एक पार्ट आपको दे रहा हूं, फटाफट से इसको कमेंट कर लेना। Five x is equals to thirteen, जल्दी से ए की वैल्यू, बी की वैल्यू और सी की वैल्यू कमेंट कर दो। चलो जी, तो ये दो काम हो गया, पहला टास्क हमारा पूरा हो गया। ये समझना कि एक linear equation in two variable क्या होती है, उसके बाद वो उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म कैसे आती है, उसके बाद x गायब होगा तो जीरो एक्स, वाई गायब होगा तो zero y, got it. Constant नहीं है तो कांस्टेंट तो शून्य है ये। और ए बी सी की वैल्यू कैलकुलेट करना हमको आ गया। इतना अगर आ जाए तो give me a thumbs up in comment section ताकि हम आगे बढ़ पाए। इतना हमारा मामला सेटल हो गया। अब इस क्वेश्चन में हमें करना क्या है, अब आगे बढ़ने से पहले मेरा एक तुमसे एक सवाल है। ये सवाल का जवाब आप कमेंट में लिख सकते हो। सवाल ये है, how many solutions does a linear equation in one variable have? How many solution does a linear equation in one variable have? थोड़ा साइड कर देता हूं इसको और सवाल यहां लिख देता हूं। सवाल अलग कलर से लिख देते हैं। कहते हैं जी हाउ, जल्दी जल्दी जवाब बता दो, मुझे तो लगता है पता होना चाहिए क्योंकि पढ़ के आ चुके हो आप बचपन में। हाउ मैनी सॉल्यूशन या solutions does a linear equation in one variable, one variable have? आपका काम और आसान करने के लिए example three x plus five is equals to eleven अगर एक इक्वेशन है, ये इक्वेशन कौन सी है? Linear equation in one variable है, तो मेरे पास x के कितने आंसर्स होंगे? मुझे x की वैल्यू नहीं पता लगानी, कितनी वैल्यूज एग्जिस्ट कर सकती हैं। तो बिल्कुल ठीक सुना आपने, answer is one. Answer is एक ही सॉल्यूशन होगा, वन सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा। और वो आपको निकालना भी आता है बच्चों, बहुत ही सिंपल होता है ना। कैसे निकालते थे? थ्री एक्स इधर, कांस्टेंट उधर छह आ गया, ये डिवाइड हो जाएगा तो x की वैल्यू टू आ गई। यानी इस पूरे ब्रह्मांड में, इस पूरे ब्रह्मांड में इस पूरी इक्वेशन का एक ही आंसर है, वो है टू। यानी अगर मैं टू पुट करूंगा एलएचएस में तभी आरएचएस आएगा। टू के अलावा धरती पर ऐसा कोई नंबर नहीं है जो यहां पर मैं पुट करूं और एलएचएस आरएचएस बराबर आ जाए। सही कह रहा हूं?
तो ये तो था linear equation वन वेरिएबल। दोबारा से एक सवाल है, how many solutions does a linear equation in two variable have? जल्दी जल्दी कमेंट करो, जल्दी जल्दी कमेंट करो, जल्दी जल्दी कमेंट करो। A linear equation in two variable के कितने सॉल्यूशन होंगे? टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री। तो बहुत सारे बच्चों ने शायद जवाब दिया होगा, क्योंकि मेरे ऑफलाइन और पेड बैच के बच्चों में यही हमेशा जवाब आता है, sir linear equation one variable तो एक answer, linear equation in two variable तो दो आंसर। फिर एक दूसरे प्रजाति के बच्चे आते हैं जिन्होंने स्कूल में ये चैप्टर पढ़ लिया होता है, वो बोलते हैं या तो तीन या चार, क्योंकि क्वेश्चन मैडम ने यही कराया था, find four solution, find three solution, तो बच्चों को लगता है तीन ही होंगे, चार ही होंगे, तो वो तीन या चार चार जवाब दे देते। लेकिन जो अच्छा बच्चा है, जो मैडम की बात सुनकर आया हुआ है या जिसको समझ है, देखो सारे बच्चे अच्छे होते हैं, लेकिन अब उसके बाद तो आप गलत मत जवाब देना ना। अब जवाब क्या है? जवाब है इसका infinite many solution, infinite many solution. अनगिनत आंसर है भैया, अनगिनत आंसर, एक आंसर नहीं है। मैं बताता हूं कैसे। देखो एग्जाम्पल के तौर पर मेरी बात समझना, x plus y is equals to five एक इक्वेशन है, टू वेरिएबल की इक्वेशन है। हाँ स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, पांच इधर आ जाएगा, नहीं भी आया तो है तो इक्वेशन इन टू वेरिएबल। चलो अब अगर मैं सॉल्यूशन का मतलब क्या है, x और y की वैल्यूज, वहां पे सिर्फ x था, यहाँ पे x और y, तो x और y की वैल्यू जो है पुट करूं पांच के बराबर आ जाए। अब देखो x वन डालूं और y फोर डालूं तो बराबर आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। X टू डालूं y थ्री डालूं, L H S R H S बराबर आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। एक्स थ्री डालूं वाई टू डालूं बराबर आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। एक्स फोर डालूं वाई वन डालूं बराबर आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। एक्स जीरो डालूं वाई फाइव डालूं आएगा। एक्स माइनस वन डालूं वाई सिक्स डालूं आएगा। अभी तो मैं इंटीजर पे ही चल रहा हूं, मैं तो कभी डेसिमल में फ्रैक्शन में तो गया ही नहीं। तो भैया ये रास्ता चलता रहेगा, इनफाइनाइट एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा, बड़े आंसर है। एक्चुअली हो क्या रहा है, ये तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया, वैसे लिखते नहीं है, ये समझाने के लिए है। एक्चुअली क्या है, आप एक्स की कोई भी वैल्यू डालो, देखो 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 देखो, इक्वेशन ये थी, इक्वेशन ये थी, आप एक्स की जगह कोई भी वैल्यू डालो, वैल्यू मतलब कोई भी दुनिया जान का number, natural, whole, integer, fraction, decimal, under root में, अंडर रूट से बाहर, कुछ भी डाल दो, आपको y की वैल्यू मिल जाएगी। एक नई वैल्यू ऑफ़ x पर यू विल गेट अ नई वैल्यू ऑफ़ y। चेक करो होगा कि नहीं होगा। मैंने x के जगह कुछ भी डाला, देखो मुझे तुम्हारे यहाँ से आवाज आई है माइनस टू डालो सर, मुझे कैमरे से आवाज आई है x is equals to minus two डालो सर, तो मैंने x की जगह माइनस टू डाल दिया, तो फाइव प्लस टू वाई की वैल्यू बच्चों के आ गई सेवन। कोई बच्चा कह रहा है सर फाइव डाल दो सर, तो मैंने पुट कर दिया, देखो बच्चों x की जगह पांच, मैंने x की जगह पांच पुट कर दिया तो मेरे y की वैल्यू जीरो आ गई। X की डालो y की पाओ, x की डालो y की पाओ, x की डालो y की पाओ, बड़ा पाओ नहीं पाओ, वैल्यू पाओ, ठीक है। और y की वैल्यू डालो x की पाओ, वैल्यू, y की वैल्यू डालो x की वैल्यू पाओ, y की वैल्यू डालो x की वैल्यू पाओ। आप जो चाहो x की जगह पुट कर सकते हो आपको y मिल जाएगा, आप जो चाहो y की जगह पुट कर सकते हो x मिल जाएगा। और सारे आंसर यूनिक नेचर के होंगे, यानी अलग होंगे, इसलिए इसका आंसर क्या है बच्चों, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन, अनगिनत सॉल्यूशन है। तो सर सारे निकालने पड़ेंगे क्या? अरे सारे तो निकाल नहीं सकते क्योंकि वो तो इनफाइनाइट है, रुकने वाला काम ही नहीं है। तो वो पेपर में आपसे बोलेगा दो या तीन सॉल्यूशन निकाल दो, तरह तरह की इक्वेशन देगा और बोलेगा दो सॉल्यूशन या तीन सॉल्यूशन, मैक्सिमम चार सॉल्यूशन निकाल दो। अब जैसे हमारे पास क्वेश्चन आया, कह रहे हैं कितने सॉल्यूशन निकालने बेटा, चार, और चारों के चारों क्या होने चाहिए, डिफरेंट। अब डिफरेंट का मतलब क्या मैं आपको बताता हूँ, बच्चों को क्या लगता है समझना। अब मैंने x की जगह माइनस टू डाला, y की वैल्यू क्या आ गई सेवन। अब अगर कोई बच्चा y की जगह सेवन डालेगा तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस टू, ऑब्वियस सी बात है। X की जगह माइनस टू डालोगे y सेवन, y सेवन डालते तो वैल्यू क्या आती, माइनस टू। इधर देख लो, x की जगह पांच डाला, y क्या आ गया जीरो। अगर मैं y की जगह जीरो डालूंगा तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव। तो ये दो अलग अलग सॉल्यूशन नहीं है, x zero y five, y five x zero, ये दो अलग अलग नहीं, एक ही सॉल्यूशन है। तो ये ध्यान रखना, जो वैल्यू आ जाएगी वो दोबारा पुट नहीं कर सकते। और इस इक्वेशन के आपको कितने सॉल्यूशन निकालने हैं बेटा, चार। हमारे में इतने गट्स नहीं है कि हम इन्फानाइट में से चार सॉल्यूशन निकाल पाए, और वो भी हमारे मन पसंद, मतलब जो आप चाहो वो हो जाएगा, मतलब सब बच्चों का अलग अलग आंसर आ सकता है, बिल्कुल। चलो अब भैया देखो, तो तुम्हारे भाई के बाल हो गए हैं सफेद, तुम्हारे गुरुजी के बाल हो गए हैं सफेद, इतने साल हो गए, नाइनटीन्थ ईयर चल रहा है, पढ़ा रहा हूं मैं, उन्नीसवां साल है मेरा पढ़ाने का, समझ रहे हो, जो शायद मुझे नहीं जानते कुछ बच्चे कि मेरे को उन्नीस साल हो गए पढ़ाते हुए, जिसमें से नाइन्थ स्टैंडर्ड को लगभग लगभग मैंने पढ़ाया है बेटा पंद्रह साल के आसपास, पंद्रह से लेकर सोलह साल मेरे को नाइन्थ स्टैंडर्ड पढ़ाते हुए हो गए।
तो कुछ एडवाइस भी तो ले लो यार मेरी, एक छोटी सी एडवाइस तो ले लो। वो एडवाइस क्या है आओ बताता हूं मैं आपको। वो एडवाइस ये है कि जब भी किसी वेरिएबल के साथ नंबर होगा, जैसे यहाँ y के साथ एक नंबर है, तो y की वैल्यू डालो, x की पाते जाओ, ये जल्दी हो जाएगा काम। Y की वैल्यू डालते जाओ, x की वैल्यू आती जाएगी। अब यहाँ x डालोगे तो भी सॉल्यूशन हो तो जाएगा, लेकिन जल्दी नहीं होगा। देखो हीरो बनने का क्या फायदा है, हम बेसिक वैल्यू डालेंगे, चार सॉल्यूशन बोले। अब कोई बच्चा बोलेगा सर y की जगह सर हंड्रेड डाल दो, भाई डाल ले। सर y की जगह अंडर रूट थ्री डाल दो, बेटा डाल ले। Y की जगह सर एक करोड़ डाल दो, बेटा डाल ले। Y की जगह पाई डाल दो, बेटा डाल ले। लेकिन बेटा बात तो बता, चार आपको सॉल्यूशन देने हैं, दो मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, आसान डालो तो भी दो नंबर, मुश्किल डालो तब भी दो नंबर, क्या फायदा मुश्किल डालकर। तो बेसिक वैल्यू रखेंगे जीरो वन टू थ्री फोर, ज्यादा से ज्यादा minus one minus two minus three minus four, basic numbers. Okay, और काम और आसान कर रहा हूं तुम्हारा। देखो मैं डायरेक्ट भी पढ़ा सकता था, लेकिन मुझे पता है कि मेरे पास एक स्किल है, एक ऑब्जर्वेशन है, जिससे बच्चों का काम बहुत आसान हो जाएगा। Y की जगह वैल्यू डालो तो आ जाएगा। मान लो क्वेश्चन ऐसा होता three x plus y is equals to six, तो मैं x की जगह डालूंगा, y की पालूंगा, दोनों पर नंबर होगा। फिर आने दो क्वेश्चन बताता हूं मैं आपको, ठीक है जी, ये बारी क्वेश्चन आने दो बताता हूं। देखो इधर, ठीक है ना। अब यहां पर हम क्या करेंगे, मैं पुट कर रहा हूं y की जगह। देखो सबसे आसान नंबर होता है पुट करना, वो है जीरो वन टू थ्री। बेसिक रखोगे पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है ना। तो y को जीरो पुट किया बेटा हमने, सॉल्व करना आता है ना आपको, ये हो गया नष्ट, तो y की वैल्यू आ गई बच्चों सिक्स। Y को जीरो पुट किया तो x की वैल्यू आ गई सिक्स। अब y को पुट करूंगा मैं वन, तो टू इंटू वन, जहां जहां y है वहां पे वन वन पुट किया, ये टू वहां जाकर, चलो एक स्टेप और सही बेटा, सारे बच्चे बराबर नहीं है। तो x की वैल्यू क्या आ गई बेटा फोर, y को पुट किया वन, x की वैल्यू आ गई फोर। जो मन में आए वो पुट करो, क्या समझे। अब जैसे मैं पुट कर रहा हूं y को टू, लेकिन बेटा मुझे बात बताओ ना, हीरो बन के कोई फायदा नहीं है, ठीक है जी, शक्तिमान नहीं बनना। यहां पर आ गया जी छह, x plus four is equals to छह, और यहां पर x की वैल्यू क्या आ गई बेटा हमारी टू आ गई। बहुत ही बढ़िया। फिर हम पुट कर देंगे क्या भैया y की जगह, अच्छा माइनस में पुट करना है, चलो एक माइनस में पुट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। पुट मैं y की जगह करूंगा क्योंकि मेरी ऑब्जर्वेशन है, मुझे पता है इससे काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। ओके, तो x minus two is equals to six, वहां जाकर प्लस हो जाएगा, x की वैल्यू क्या आ गई बेटा हमारी एट आ गई। अब देखो जो आपको फाइनल आंसर छोड़ना है वो ऐसे नहीं छोड़ना, ये सब दिखाना है। तो देयरफॉर फोर सॉल्यूशन आर, देखो क्या करना है, बॉक्स बनाना है, X और y। अब आपको यहाँ पर वैल्यूज चारों की चारों प्लेस करनी है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब जैसे पहला क्या था, y जीरो था, x सिक्स था, ध्यान से देखना, y जीरो है, x सिक्स है। बच्चे गलती कर देते हैं, उल्टी वैल्यू लिख देते हैं, x की जगह y, y की जगह x, गलत हो जाएगा क्योंकि टीचर यही देखकर चेक करती है जनरली। X फोर है, y क्या है वन, x फोर है, x फोर है, y क्या है वन, इधर y टू x टू, y भी टू है, x भी टू है, y माइनस वन, x क्या है बच्चों एट है। ये हमारा आंसर है। चार सॉल्यूशन निकालने को बोले थे, चार निकाल दिए, चारों के चारों वैलिड है, चारों डिफरेंट भी है, ठीक है जी। और देखो अब जैसे two x plus y is equal to seven, तो मेरी एडवाइस क्या कह रही है बेटा, x के में आप कोई भी वैल्यू डालो तो आपको y की वैल्यू मिलती जाएगी, ठीक है ना। अब जैसे यहाँ पर मैंने पुट किया x को जीरो, सबसे आसान चीज ही यही है पुट करनी, तो हमारे y की वैल्यू क्या आ गई बेटा, सेवन आ गई, ठीक है जी। अब फिर हम पुट कर लेते हैं x को ही वन, x को वन पुट करो बच्चों, तो y की वैल्यू क्या आ गई हमारी, पाँच आ गई, बहुत बेसिक है, ठीक है जी। फिर पुट कर लो x को टू पुट कर लो, टू पुट किया तो फोर वहां जाकर माइनस हो गया, y की वैल्यू थ्री आ गई, ठीक है ना। फिर पुट कर लो, जैसे x को थ्री पुट कर लो, जितना बेसिक रखोगे उतना जल्दी काम होगा, उतना नंबर पूरे मिलने हैं, ठीक है ना। तो therefore, therefore four solution are, box बनाएंगे और वो देखो कितनी जल्दी सॉल्व हो गया ना। पहले में दिक्कत आई क्योंकि नया नया कॉन्सेप्ट था, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन, वन और टू मार्कर क्वेश्चन है। वन मार्कर में कैसे पूछेगा, एमसीक्यू फॉर्मेट में भी आने वाला है क्वेश्चन। ओहो चलो कोई बात नहीं। यहाँ पर x जीरो है, y सेवन है, x जीरो है, y सेवन है, एक्स वन है, y फाइव, टू पर थ्री और थ्री पर वन, हो गया आंसर, बढ़िया सा लिख दो, ठीक है, मौज हो गई। चलो अब ये वाला टॉपिक तुम्हारा खत्म हो गया। अब सर कांस्टेंट ही नहीं आया, कांस्टेंट नहीं है। अब देखो कांस्टेंट, कांस्टेंट तो है नहीं, y का पड़ोसी क्या है फोर, x के साथ तो कोई नंबर नहीं है ना, y की जगह वैल्यू डालते जाओ, x की जगह आती जाएगी। देखो भैया x is equals to four y, put कर देंगे y को zero, x into four into zero, x की वैल्यू भी क्या आ गई जीरो। कर लेंगे बेटा ये क्वेश्चन, यस और नो। ऐसे ही पुट कर लेंगे y को one, x is equals to four into one, x की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर, वन पर क्या आ गई फोर, टू पुट करूंगा तो एट, थ्री पुट करूंगा तो ट्वेल्व, बॉक्स बन जाएगा। कर लेंगे, बेसिक क्वेश्चन है। चलो, लेकिन अगर हमारे पास दोनों जगह कांस्टेंट आ जाता है तो क्या करना है? तो भैया मान लो ऐसे माइनस वाला भी आ गया और ये ट्वेल्व आ गया, दोनों जगह कांस्टेंट आ जाता है। कोई बात नहीं भाई, अब देखो देखो वहाँ पर मेरा कंक्लूजन काम करेगा, यहाँ कोई कंक्लूजन काम नहीं करेगा, जो मर्जी पुट करो, x की जगह डालो, y की जगह डालो, do whatever you want to do but do not trouble your mother. चलो देखो, चलो तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो मन में आए, जैसे x की जगह जीरो सबसे बेस्ट वैल्यू होती है, x की जगह जीरो डाला, गलतियाँ देख लो अपनी, ये गलती करेंगे साठ परसेंट बच्चा ये गलती करता है। देखो थ्री जीरो ज़ा zero minus two y equals to twelve, तभी मैंने माइनस लिया है, जीरो माइनस टू वाई, बच्चे सिर्फ टू वाई लिख देते हैं, जबकि आंसर क्या आएगा माइनस टू वाई। कई बच्चों को लगेगा सर ये कैसी मिस्टेक करते हैं, बेटा करते हैं, ये करते हैं। मेरे ऑफलाइन और पेड बैच में आओ, मैं आपको बताता हूँ कितने बच्चे ये मिस्टेक कर रहे हैं, कितने सालों से कर रहे हैं बेचारे। अच्छा फिर बच्चे, कई बच्चे तो इतने वीक होते हैं, कहते हैं माइनस टू वहाँ जाकर प्लस टू हो जाएगा। बेटा क्या होगा, डिवाइड होगा, ये ये क्या हो गया भैया, माइनस छः हो गया, तो y की वैल्यू क्या आ गई, माइनस छः। एक्स जीरो पुट किया, y की वैल्यू आ गई माइनस छः। अब देखो, अब पुट कर लो y को जीरो, जो मन में आए किसी को पुट कर लो। अच्छा जरूरी नहीं है through out the question x he put करना है, कभी x पुट कर सकते हो कभी y। देखो ना मैंने x पुट किया, अब y को पुट कर रहा हूँ, ये आपकी इच्छा है टोटली। ये जीरो हो जाएगा, three x minus zero is three x, x की वैल्यू बच्चों क्या आ गई, फोर आ गई। अच्छा जी, अब पुट कर लेते हैं, जैसे y को वन पुट कर लेते हैं, y को वन पुट किया बच्चों देखो, तो थ्री एक्स माइनस टू वहाँ जाके प्लस हो जाएगा, x की वैल्यू क्या आ गई, फोर्टीन बाई थ्री। डेसिमल में करने की नीड नहीं है। अब आप x को भी वन पुट कर सकते हो, x को वन पुट करेंगे बेटा, देखो ध्यान से, ये वहाँ जाकर माइनस हो जाएगा, minus two y is equals to nine. अब y की वैल्यू आ जाएगी minus nine by two, minus two से डिवाइड हो जाएगा। बॉक्स लिख लेंगे, बहुत ही सिंपल है यार, वेरी सिंपल। वैल्यू डालो आंसर पाओ, वैल्यू डालो आंसर पाओ, इतना कहानी है, कोई फॉर्मूला नहीं है अभी तक। क्लियर है जी? चले अब आते हैं ऐसे क्वेश्चनों पर कि जो एक नंबर में ऐसा पूछा जाएगा। अभी यहाँ तो ये एमसीक्यू फॉर्मेट में नहीं है, लेकिन ये सेम क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्मेट में पूछा जा सकता है। Check which of the following are, जैसे यहाँ पे तो मल्टीपल आंसर हो सकते हैं, are the solutions of this equation. अब इक्वेशन आपको दे रखी है x minus two y is equals to four. अब देखो यहाँ पर ना ये कोऑर्डिनेट फॉर्म में लिख रखा है। अब जिन बच्चों को चैप्टर नंबर थ्री नहीं आता, मैंने अभी स्टार्टिंग बताया, वो जाकर एक बार ही देख सकते हैं। वैसे कोऑर्डिनेट फॉर्मेट में बोलूं तो ये एब्सिसा यानी x होता है, ये ऑर्डिनेट यानी y होता है। ठीक है बेटा, x कॉमा y।
बस समझ में आ गई। अब आपको चेक करना है क्या ये इसका सॉल्यूशन है, मतलब पहला पार्ट कर रहा हूं, ध्यान से देखना। X minus two y is equals to four. अब मैं एल एच एस के अंदर, एल एच एस मतलब लेफ्ट हैंड साइड जहां x और y दिख रहा है, मैं पुट करूंगा x की जगह जीरो और y की जगह टू, x की जगह जीरो और y की जगह टू, तो आंसर क्या आ गया बेटा मेरा minus four. Zero minus four is minus four, और वो मेरे आर एच एस के बराबर नहीं है, तो मैं कह दूंगा no, zero comma two is not a solution. मतलब अगर ये एमसीक्यू फॉर्मेट में आएगा तो वो बोलेंगे इस इक्वेशन का इन चारों में से कौन सा सॉल्यूशन है। अब जैसे ये वाला तो नहीं आया, हिट एंड ट्रायल कर करके देखना पड़ेगा आपको। तो वन मार्क में पूछ सकता है पिछला क्वेश्चन, और टू मार्क्स थ्री मार्क्स में तो आता ही आता है। अब जैसे चेक करते हैं क्या टू कॉमा जीरो है या नहीं है, तो देखो x minus two y is equals to four, फिर क्या ले लिया बेटा हमने अपना एल एच एस, ये x होता है और ये y होता है। x की जगह टू डाल के देख लेंगे, y की जगह जीरो डाल के देख लेंगे। x की जगह टू और y की जगह आ गया जीरो, तो टू माइनस जीरो क्या आ गया टू। क्या ये हमारे आर एच एस, क्या ये हमारे आर एच एस के बराबर है? आंसर इज नो। तो यानी ये भी इसका सॉल्यूशन नहीं है। चेक करके देखते हैं फोर कॉमा जीरो, तो एल एच एस एक्स की जगह पुट किया फोर और वाई की जगह पुट किया जीरो। इक्वेशन अब भी यही है। इक्वेशन क्या है? X minus two y is equals to four. सही है ना बेटा, सही है। x की जगह क्या पुट किया फोर और y की जगह क्या पुट किया हमने जीरो। ये क्या आ गया फोर, और फोर किसके बराबर है बेटा फोर के, तो आंसर आ गया अब बिग यस। तो अगर ये एमसीक्यू भी होता तो थर्ड ऑप्शन टिक हो जाता। हिट एंड ट्रायल है, टोटली हिट एंड ट्रायल है। समझ में आ गया। एक क्वेश्चन ये है। तो ये वाला पॉइंट इसका सॉल्यूशन कब होगा? जब L H S R H S के बराबर आ जाएगा। अब इसी की मदद से एक बहुत ब्रिलियंट क्वेश्चन, ये मान के चलो इस प्रकार का पेपर में आपका हंड्रेड एंड परसेंट आएगा। ये वाला क्वेश्चन आपके यूटी, पीटी, मिड टर्म कहीं पर भी अगर नहीं आया इस प्रकार का क्वेश्चन, तो भैया मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा। और बता दो हंड्रेड परसेंट ये पेपर में आएगा, हंड्रेड परसेंट कोरे कागज पे लिखवा लो, साल के अंत में बात करेंगे कि आया नहीं आया। पीवाई क्यू उठा लो अपने स्कूल के या पूरे के पूरे हिंदुस्तान के, ये कहीं ना कहीं आपको दिखता है। वन मार्कर टू मार्कर कहीं भी दिख सकता है। चलिए बेटा देखो, कुछ नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन होता है, वैरायटी बहुत ज्यादा है, वैरायटी बहुत सारी है इसकी। चले बेटा क्या कह रहा है, x is equals to two and y is equals to one, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है, ये कंफर्म्ड है। क्या लिखा है, find the value of k, आप k की वैल्यू बताओ अगर x is equals to two, y is equals to one, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन है तो क्या होगा, L H S R H S के बराबर होगा। ठीक है जी। अब देखो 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 देखो, since X is equals to two, y is equals to one is a solution of x 2x plus 3y is equals to k। तो देयरफॉर, देयरफॉर x की जगह मैंने डाला 2, y की जगह डाला बेटा मैंने 1, और ये किसके बराबर आ गया, k के, यानी वो RHS के बराबर आ गया। अब देखो हम यहाँ चेक कर रहे थे कि है या नहीं। यस कब आया था, जब मैंने LHS में x और y पुट किया और मुझे RHS के बराबर मिल गया, तब मैंने कहा यस वो उसका सॉल्यूशन है। अब यहाँ पर मैं कह रहा हूँ, यहाँ पर मैं कह रहा हूँ, मैं नहीं कह रहा हूँ, क्वेश्चन कह रहा है कि वो सॉल्यूशन है। अब वो क्वेश्चन कह रहा है कि सॉल्यूशन है, तो मैंने LHS के अंदर वैल्यू पुट की तो RHS के बराबर आना चाहिए, और आएगा तो ये आ गया 4 plus 3 is equals to k, तो देयरफॉर भैया k की वैल्यू क्या आ गई हमारी, 7 आ गई। एक और देखो, एक और देखो, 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 ऐसा एक और क्वेश्चन फिर भाई, if this point lies on the graph of this, lies on the graph का मतलब वही है बेटा, इसका मतलब, मतलब याद रख लो, मतलब यही है कि three comma four is a solution of 3y is equals to ax plus 7। Same आपको a की वैल्यू निकालनी है। फिर वही आया since x is equals to 3, y is equals to 4 is a solution of 3y is equals to ax plus 7। तो देयरफॉर y की जगह 4, x की जगह 3, a की वैल्यू आ जाएगी 12 माइनस 7 और ये आया 3a, 5 is equals to 3a, a की वैल्यू क्या आ गई भैया 5 बाय 3, ये हमारा आंसर आ गया। ब्रिलियंट क्वेश्चन है, ऐसे आप ढूँढने जाओगे आपको कम से कम, कम से कम नहीं तो इसके भैया 10 क्वेश्चंस तो करना, 10 क्वेश्चंस तो आपको करने ही करने हैं। कहाँ से करोगे? एनसीईआरटी के करा दिए दोनों मैंने आपको, आप एग्जाम्पलर उठा लो, आप एग्जाम्पलर उठा सकते हो, वो ना उठाओ तो और कोई किताब देख लो, या ऑनलाइन पे भी आप जाकर आप देख सकते हो, ऑनलाइन पचासों क्वेश्चन मिल जाएँगे आपको। ठीक है जी, गॉट इट। एक दूसरे की हेल्प कर सकते हो, यहीं पर ही कमेंट करो, किसी बच्चे ने 2 क्वेश्चन ढूंढ लिए, कॉपी करो और यहीं पर ही कमेंट सेक्शन में भेज दो, बाकी बच्चों की मदद हो जाएगी। वो कर रहे हैं तो वो आपको मदद, तो मिल बांट के काम हो सकता है। ये 4-5 क्वेश्चन 10 क्वेश्चन कम से कम आप ढूंढ के ये जरूर करें। स्कूल के असाइनमेंट मिल जाएगा, पास्ट ईयर्स के पेपर्स में मिल जाएगा, ठीक है जी, हमारी ही किसी, अ, लाइव क्लास में मिल जाएगा। मैंने चैप्टर 3 और 4 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करा रखे हैं एक लाइव क्लास में, वहाँ पर जाकर आपको दिख जाएँगे। बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल ऑलरेडी है, ठीक है जी। चले चलो, अब ये प्रकार के क्वेश्चन तो हो गए। अब बातें last stage of this chapter, वो है वर्ड प्रॉब्लम। अभी तक आपको ना इक्वेशन दी हुई थी। अच्छा मैं आपको एनसीईआरटी की बात करूँ तो आपका एनसीईआरटी में एक क्वेश्चन छोड़ के पूरी पूरी एनसीईआरटी खत्म हो गई है। मैं अगर नई एनसीईआरटी की बात करता हूं तो अब जो हम बात करा रहे हैं वो एनसीईआरटी में बहुत कम है, लेकिन मैं चार पांच क्वेश्चन अभी आपको यहाँ पर कराऊंगा वर्ड प्रॉब्लम के, यानी आपको इक्वेशन डेवलप करनी है। ये बहुत ज्यादा पेपर में पूछा जाएगा और खास करके ये वर्ड प्रॉब्लम केस स्टडी के रूप में भी आ सकता है। वर्ड प्रॉब्लम में क्या होगा, पहले आपको एक केस स्टडी जैसे अभी दूंगा, आपको एक इक्वेशन बनानी है, फिर चार सॉल्यूशन बोलेगा, के की वैल्यू बोलेगा, ए की वैल्यू, तीन चार पार्ट बना देगा। तो मेजर प्रॉब्लम है बच्चों को इक्वेशन पढ़ के वर्ड प्रॉब्लम, मतलब अ, शब्द पढ़ के, स्टेटमेंट पढ़ के इक्वेशन बनानी नहीं आती। तो इन चार क्वेश्चन के माध्यम से मैं ट्राई करूंगा आपको समझाऊं, और मैं फिर बोलूंगा ऐसे हर एक चैप्टर के अच्छे अच्छे नए नए प्रकार के क्वेश्चनों के लिए मैं इंस्टाग्राम पे भी रील्स के माध्यम पे पढ़ाता हूँ, ठीक है ना। तो घई उशांक आप फॉलो कर सकते हो, बहुत अच्छे तरीके से वहाँ बच्चे प्यार दे रहे हैं। Science के लिए दाढ़ी वाला सर है, वहाँ पर आप जाकर उनको पढ़ाई, मतलब आशु सर ने एक इंस्टाग्राम आईडी अभी अभी हाल ही बनाई और हंड्रेड के भी होने वाली है, वह है दाढ़ी वाले सर। इंस्टा पे अगर आप हो तो फॉलो कर सकते हो। और बाकी आपकी जो एसएसटी क्वीन यानी रीमा मैम है, वो भी हर एक 9th और 10th के बच्चों को एसएसटी इंस्टाग्राम की रील के थ्रू भी पढ़ा रही है। बड़ा आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए, एक एक क्वेश्चन आएगा। अब जैसे मैंने कल ही एक क्वेश्चन डाला था क्लास इसी चैप्टर का, तो वो भी आप जाकर देखने जा सकते हो, ठीक है ना। तो इस ये सारे के सारे और प्रैक्टिस, जैसे मैं के वाले क्वेश्चन नहीं कह रहा था ना, उसकी और प्रैक्टिस मैं इंस्टाग्राम पे भी करा रहा हूँ, तो वहां पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हो, स्टोरीज के थ्रू या रील्स के थ्रू हम पढ़ा रहे हैं बच्चों को वहां पर। बाकी Telegram ग्रुप तो आप ज्वाइन कर ही लेना। अब जैसे पहला क्वेश्चन आ गया, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ध्यान से देखो। यामिनी एंड फातिमा दो स्टूडेंट है class 9th की, together contributed hundred rupees toward the prime minister relief fund. Prime minister relief fund में उन्होंने सौ रुपए दोनों ने मिलकर डाले, ठीक है जी। राइट अ linear equation. अब मुझे बात बात बताओ कि यामिनी ने कितने पैसे डाले? मेजॉरिटी बच्चे से पचास रुपए। अरे ये कहाँ लिखा है दोनों ने आधे आधे पैसे डाले? ये कहाँ लिखा है दोनों ने आधे आधे पैसे डाले? ये लिखा है कि यामिनी और फातिमा ने मिलकर सौ रुपए डाले। यामिनी दस रुपए और फातिमा नब्बे रुपए, यामिनी पांच रुपए, फातिमा पिचानवे रुपए, यामिनी पचास, फातिमा ऑल्सो पचास, यामिनी सिक्सटी, फातिमा फोर्टी, यामिनी ninety nine, Fatima one, Yamini ninety nine point five, Fatima point five. ये भी तो बहुत सारे सॉल्यूशन है, तभी तो क्या बोला है linear equation in two variable. तो हम लेट कर लेते हैं, let contribution, contribution made by Yamini, made by Yamini be rupees X and contribution, and contribution made by Fatima be rupees Y. अब आती है बात अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की, A T Q, according to question, दोनों ने मिलकर कितने रुपए कंट्रीब्यूट किए? सौ रुपए। यही हमारा आंसर है। आगे आपसे यहाँ पे कुछ पूछा नहीं, हो सकता है वो पेपर में आपसे पूछ ले दो सॉल्यूशन बताओ, या इतना भी पूछ सकता है टू मार्क्स में। ये टू मार्क्स का क्वेश्चन बहुत परफेक्ट बनता है, ठीक है ना। थोड़ा सा और ऐड कराना बोलेगा write any one solution, write any two solution, ऐसा कुछ पूछ लेगा। केस स्टडी के रूप में आएगा तो बोलेगा अगर एक्स यहाँ, अगर यामिनी, देखो पहला पार्ट तो एक क्वेश्चन बनाओ, दूसरा पार्ट अगर यामिनी ने पचास रुपए डाले तो फातिमा कितने डालेगी, अगर यामिनी, अगर फातिमा ने सेवेंटी रुपीज डाले तो वो कितने डालेगी, ठीक है ना। तीसरा चौथा क्वेश्चन ए बी सी की वैल्यू पूछ सकता है, ए की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है, सी की वैल्यू क्या है। तो एक केस स्टडी मिड टर्म तक बन सकते हैं। मिड टर्म के आगे इस चैप्टर से केस स्टडी नहीं बनती है क्योंकि आगे फिर ज्योमेट्री पोर्शन आ जाता है, मिड टर्म में भी आ जाता है वैसे तो, लेकिन मिड टर्म तक चांस है इसका केस स्टडी बनने का, वरना हंड्रेड परसेंट एक वो के वाला क्वेश्चन तो मान के चलो तुम्हारे पेपर में आ गया। वर्ड प्रॉब्लम के भी हाई चांस होते हैं। नई, देखो जो नई अभी एनसीईआरटी उसके अंदर थोड़े कम हो गए हैं, तो इसलिए थोड़ा चांस कम हो गया है हर एक स्कूल में, लेकिन मोस्ट ऑफ द स्कूल इसको एक्स्ट्रा जाकर पढ़ाते जरूर हैं, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। पुरानी एनसीईआरटी क्वेश्चन जैसे कितना प्यारा क्वेश्चन है, हमारे एनसीईआरटी में भी इस जैसा है, नोटबुक और पेन जैसा, तो वाला क्वेश्चन आपका लेना, मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन लेकर आया हूँ आपके लिए। कह रहे the cost of ball pen, ये हमारी ना ओल्ड एनसीईआरटी में ना पुरानी एनसीईआरटी में ना नई एनसीईआरटी में। Cost of ball pen is rupees five less than half the cost of a fountain pen. कह रहे बॉल पेन की जो कॉस्ट है, दोबारा पढ़ो, बड़ा स्लो, बड़ा स्लो पढ़ना होता है। कह रहे cost of a ball pen is five rupees less than half the cost of fountain pen. मान लो फाउंटेन पेन सौ रुपए का है तो बॉल पेन कितने का हो जाएगा? सिंपल है, इसका आधा करो और पांच रुपए कम कर दो तो पैंतालीस रुपए। अगर हमारा फाउंटेन पेन चालीस रुपए का है तो हमारा बॉल पेन कितने का हो जाएगा? इसका आधा करो, फोर्टी डिवाइड बाय टू और पांच रुपए और कम कर दो तो यानी पंद्रह रुपए का हो जाएगा। क्या लिखा है? Five less than half the cost of fountain pen, half the cost of fountain pen. चलो जी लेट करते हैं जी, लेट कर लो। अब फिर दो प्रकार की क्वेश्चन बन सकती हैं। वैसे तो क्वेश्चन में बोलता है कि किसको आपने एक्स लेना है किसको वाई लेना है, लेकिन अगर आप नहीं भी बोला हुआ तो आप किसी को भी एक्स ले सकते हो, किसी को भी वाई ले सकते हो, ठीक है ना। तो let, let cost of ball pen be rupees X, दो चीजों की बात हो रही है यहाँ पर, तो उनको एक्स और वाई लेट कर लो। Cost of fountain pen, pen be rupees Y. अब देखो जो एक बॉल पेन है वो किसके बराबर है? फाउंटेन पेन के आधा माइनस पांच।
ये तो है, अभी तो किया था ना। अब आपको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेना है। जैसे यहाँ पर आप एलसीएम ले लो, y फाइव टू ज़ा टेन हो गया, ऐसे होता है ना एलसीएम, टू यहाँ चला जाएगा, two x is equals to y minus ten, ये इधर आ जाएगा, two x minus y plus ten, standard form में करना जरूरी है, ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है जी, समझने वाली बात एक है, बाकी सब तो कैलकुलेशन है, ठीक है ना। अरे आजा बाबू, चलो ये आपको समझना है कि जो एक बॉल पेन है वो फाउंटेन पेन का आधा माइनस पांच रुपए है, ठीक है। जो बोलेगा बस वो लिख देना। चले और देखें, और देखो अब जैसे ये है, एक lending library has a fixed charge for first three days, पहले तीन दिन के लिए चार्जेस फिक्स्ड है, पहले तीन दिन के लिए चार्जेस फिक्स्ड है। चलो, and an additional charge for each day thereafter, यानी अगर आप उनसे कोई किताब किराए पर लेते हो एक दिन के लिए तो आपको एक्स रुपीज देने, मान लो दो दिन के लिए तो भी वही एक्स में ही हो जाएगा, तीन दिन एक्स में हो जाएगा। तीन दिन में अगर आप आधा दिन, एक दिन, डेढ़ दिन, दो दिन, ढाई दिन, तीन दिन रखते हो तो आपको मात्र एक्स रुपीज देने हैं। लेकिन उसके बाद आप एक भी दिन एक्स्ट्रा रखते हो तो पर डे का वाई रुपीज आपको पे करने पड़ेंगे। समझ गए? आरुषि ने सत्ताईस रुपए दिए, सात दिन किताब रखी थी। फिक्स चार्ज देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक्स चार्ज है, ठीक है ना। तो फिक्स चार्ज लेट नहीं किया मैंने, अब गिवन ही है। फिक्स चार्ज कितना है, रुपीज एक्स, और पर डे चार्जेस कितने उसके बाद, यानी तीन दिन के बाद जो पर डे चार्जेस हैं वो कितने हैं, वाई रुपीज। अब क्वेश्चन समझना भैया, देखो अगर सात दिन उसने किताब रखी है, सेवन डेज, तो पहले जो तीन दिन है उसमें तो एक्स रुपीज ही देने हैं उसको, फिक्स्ड है वो तो। आधा दिन रखे, पौना दिन रखे, तीन दिन रखे, एक्स रुपीज देकर आएगी। एक्स्ट्रा कितने दिन रखे हैं उसने, एक्स्ट्रा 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 चार दिन। एक दिन का कितना है वाई, दो दिन का कितना हो गया टू वाई, तीन दिन का क्या हो गया तीन वाई, चार दिन का कितना हो गया भैया फोर वाई। तो एक्स तो उसने देने ही देने थे क्योंकि उसने बुक उठा ली और गेट से बाहर निकल गई, एक्स तो देने ही देने हैं, एक दिन, दो दिन, तीन दिन के। उसके बाद उसने चार दिन फालतू रखी है तो कितना हो गया भैया फोर वाई, टोटल खर्चा कितना आ गया सत्ताईस। सही है। अच्छा अगर मान लो यही किताब उसने ग्यारह दिन रखी होती तो तीन दिन के लिए तो कितना हो गया भैया एक्स, फालतू कितनी रखी है भैया उसने आठ, तो ये जो आठ दिन फालतू रखी है तो उसका कितना हो जाएगा एट वाई, तो x plus eight y is equals to मान लो सत्ताईस रुपये थे। अब जल्दी से कमेंट में बता दो कि अगर उसने फिफ्टीन डेज किताब रखी और ट्वेंटी सेवन रुपीज पे किए होते तो क्या इक्वेशन बनती। जल्दी से इसको आप कमेंट कर दो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेन तक पीछा नहीं छोड़ेगा।
ठीक है जी, बढ़िया है। चले लास्ट क्वेश्चन, लास्ट नहीं, अच्छा ये पांच है तो एक मैं कर देता हूँ, एक, एक आप कर देना, ठीक है ना। लास्ट वाला आपका होमवर्क चला जाएगा, जो मर्जी होगा। चलो लास्ट वाला मैं इंस्टाग्राम पे आपको पढ़ा दूंगा, गॉट इट। और बाकी मतलब ऐसा नहीं है यार, सब वो आसान ही है, दो क्वेश्चन है, कोई तो होमवर्क जाएगा, तो ये वाला मैं करा देता हूँ, एक ही बात है। A bag contain some one rupee coin, एक बैग के अंदर कुछ एक रुपए के सिक्के थे, कुछ, और कुछ पचास पैसे के सिक्के थे, हाफ रुपीज के सिक्के, और टोटल पैसा कितना था भैया, एक सौ बीस। इक्वेशन बतानी है, देखो भैया, तो लेट कर लो, number of rupees one coin x ले लो, and number of rupees half coin B Y. अगर एक रुपए के पांच सिक्के हैं तो कितने रुपए बन गए, पांच। एक रुपए के दस सिक्के तो कितने रुपए बन गए, दस। एक के बीस सिक्के हैं तो कितने बन गए, बीस। तो एक के एक्स सिक्के हैं तो कितने रुपए बन गए, एक्स रुपया। अच्छा, अब पचास पैसे के दो सिक्के हैं तो कितने रुपए बनेंगे, एक। पचास पैसे के दस सिक्के हैं, कितने पैसे बनेंगे, पांच। पचास पैसे के सौ सिक्के हैं तो कितने रुपए बनेंगे, पचास, आधा हो जाएगा। अब पचास पैसे के वाई सिक्के हैं तो रुपया कितना हो गया, वाई का आधा। टोटल पैसा कितना आ गया भैया, वाई बाई टू, वन ट्वेंटी मतलब, ठीक है ना। अब आप एलसीएम ले लोगे, two x plus y is equals to one twenty, two x plus y is equals to कितना आ गया भैया, टू फोर्टी। स्टैंडर्ड फॉर्म के लिए इसको यहाँ ले आना, सही है ना भाई। सिंपल सी बात है, ये उससे मल्टीप्लाई होगा। देखो ये है नंबर ऑफ कॉइन्स और एक कॉइन कितने का है, एक रुपए का, तो ये वन वाई हो गया। ऐसे भी समझ सकते हो। देखो, अरे हाँ जी, तो वन इंटू एक्स, एक्स क्या है, नंबर ऑफ कॉइन्स, वन क्या है, डिनोमिनेशन, ठीक है जी। वाई क्या है, नंबर ऑफ कॉइन, हाफ क्या है बच्चों, डिनोमिनेशन। दोनों को जोड़ा तब पैसे कितने बने, हाफ, एक सौ बीस, ठीक है जी। सेम बन गई क्वेश्चन अब, ओके, ऐसे भी समझ सकते हो। चलो अब लास्ट बचा है, अब इसको ना हम सस्पेंस नहीं छोड़ेंगे, बच्चे फिर परेशान भी हो सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहले मैं आपको दे रहा हूं, मतलब वीडियो को पॉज कर लो, मां कसम लगेगी, ठीक है ना। पॉज करो, वीडियो को पॉज करो और देखो खुद हो रहा है कि नहीं हो रहा, और फिर मैं कराऊंगा। गो फॉर इट। चलो मेरी उम्मीद से आप लोगों ने ट्राई जरूर किया होगा और पॉज को अब अनपॉज करके आप मेरा आंसर देख रहे होगे। चलो क्या कह रहे हैं, taxi in a city is as follows. Taxi का भाड़ा कैसे कैलकुलेट हो रहा है, आओ देखते हैं। For first kilometre the fare is rupees eight.
ओला बुक की, गेट खोला, बैठे, एक किलोमीटर आगे गए, उतरे, आठ रुपए दे दिए। ठीक है जी। लेकिन उसके बाद अगर आप आगे और जाते तो हर किलोमीटर का आपको पांच पांच रुपए देना होता। यानी ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है, ये पहला किलोमीटर है, फिर ये नेक्स्ट किलोमीटर, ये नेक्स्ट किलोमीटर, ये नेक्स्ट किलोमीटर, ये नेक्स्ट किलोमीटर। तो इस पहले का आपको आठ रुपए देना है। अरे दूरी ये भी वन ही, ये भी वन है, ये सारे वन वन है, ठीक है ना। ये चलो यार गलती हो गई, ये पहली वन किलोमीटर थी, ये भी वन किलोमीटर है, ये भी वन किलोमीटर है, ये भी वन किलोमीटर है, एंड चलता जा रहा है। पहले के आठ रुपए देने हैं, उसके बाद हर एक के कितने कितने देने हैं, पांच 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 चलता रहेगा। मान लो आप दस किलोमीटर गए तो पहले के तो कितने दे दिए आपने आठ, अब दस किलोमीटर के कितने देने आपको, नौ किलोमीटर के पैसे दोगे ना भैया, नौ इंटू पांच, भाई पहले के तो दे दिए ना। चलो पहले छोटे किलोमीटर से ट्राई करते हैं। अब जैसे अगर मैं पहला किलोमीटर गया तो आठ आया, दो किलोमीटर जाऊंगा तो आठ प्लस पांच आएगा, पहले किलोमीटर का आठ है, उसके बाद सब्सीक्वेंट किलोमीटर का पांच पांच रुपए है, तो आठ प्लस वन इंटू फाइव, ये आया दो किलोमीटर का काम। ठीक है जी। तीन किलोमीटर की बात करूंगा तो आठ तो देने ही देने हैं, आठ तो देने देने हैं। अब बचे दो किलोमीटर के हिसाब से पांच रुपए के हिसाब से। अगर मैं चार किलोमीटर की बात करता हूं तो आठ, एक किलोमीटर का दे दिया, बचे तीन किलोमीटर पांच रुपए के हिसाब से। इसी प्रकार से अगर मैं दस किलोमीटर की बात करता हूं तो आठ, नौ किलोमीटर का बकाया पैसा बचा ना। इसी प्रकार से अगर मैं सौ किलोमीटर की बात करता हूं तो आठ प्लस निन्यानवे इंटू में पांच होगा ना। और इसी प्रकार से अगर मैं एक्स किलोमीटर की बात करता हूं तो एक्स दस का एक कम हो गया नौ, सौ का एक कम हो गया निन्यानवे, दो का एक कम हो गया एक, तीन का एक कम हो गया दो, चार का एक कम हो गया तीन, ऐसी एक्स का एक कम कर दूंगा एक्स माइनस वन। तो यहां पर हमको देखो टोटल डिस्टेंस दे रखा है एक्स, समझते हैं दोबारा से, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एक्स किलोमीटर, और टोटल फेयर जो है, टोटल भाड़ा जो हमने उसको दिया है वो है रुपीज वाई। तो भैया ये तो आ गया रुपीज वाई के बराबर according to question. A T Q R H S तो वाई आएगा, ठीक है ना। पहले किलोमीटर के आपने दे दिए आठ रुपया, अगर आप टोटल एक्स किलोमीटर चले हो, एक का भाड़ा दे चुके हो, कितने बच गए, एक्स माइनस वन बच गया। कितना बच गया, एक्स माइनस वन। एक कम क्यों हो रहा है, देखो भैया दो में एक कम किया था तब एक आया था, चार किलोमीटर में कम किया था तब तीन आया था, दस में एक कम, क्योंकि भैया एक का भाड़ा आप दे चुके हो, बचे हुए किलोमीटर का भाड़ा देना है। एक्स में से एक किलोमीटर का फेयर, एक किलोमीटर का किराया आप दे चुके हो, अब कितना किलोमीटर बचा है, एक्स माइनस वन का ही तो हिसाब करना है, और वो कितने रुपए के हिसाब से है, पांच रुपए के हिसाब से। बन गई क्वेश्चन। ठीक है जी, ओके। बाकी इस क्वेश्चन को मैं इंस्टाग्राम पे भी दोबारा बताऊंगा।
वहाँ की जनता के लिए भी। तो तब तक आप इसको प्रिपेयर कर लो। चैप्टर खत्म हो गया जी, एक्स्ट्रा क्वेश्चन ही बहुत सारे करा दिए मैंने। क्लियर है जी? होमवर्क लिख लो, एनसीईआरटी पूरी कर लेना, एग्जाम्पलर पूरी कर लेना। स्कूल में अगर ग्राफ कराने को बोले हैं, स्कूल में अगर बोला है कि सर इसका ग्राफ भी आएगा, वह तो आता नहीं है। आ, मेरे पेड बैच और यहाँ पर भी किसी बच्चे ने ऐसा बोला नहीं कि मुझे ग्राफ करना है, लेकिन अगर आप में से कुछ बच्चे को आता है तो आपको मैं बोल दूं, इसका एक पुराना लेक्चर भी है, वहां पर जाके देख लेना, वहां पे मैंने शायद ग्राफ करा रखे हैं, नहीं करा रखे होंगे तो आप मुझे कमेंट में बता देना, एक स्पेशल सी एक पाँच दस मिनट की वीडियो लाकर ग्राफ भी बता दूंगा आपको। क्लियर है जी? डन है? ये होमवर्क कर लेना भैया सारा का सारा, सारे क्वेश्चन जो मैंने कमेंट बोला थे, जितना भी याद करने को बोला था, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री देखने को बोला था, प्लीज़ उनको देख लेना और उधर भी अटेंडेंस लगा देना कि भैया हम 2024 का ये लेक्चर देखने के बाद वहाँ पर आए हैं, कि ताकि मुझे पता चलता रहे कौन कौन बच्चा देख रहा है। ठीक है जी। अगला चैप्टर कौन सा होना चाहिए आप मुझे कमेंट में जरूर बताएं, रियल नंबर्स या पॉलिनोमियल्स, ये दोनों में से कोई एक चैप्टर मैं कराना चाहूँगा, या तो नंबर सिस्टम वही रियल नंबर्स या हमारा पॉलिनोमियल्स। गॉट इट? तो कमेंट में ज़रूर बताना। मिलूंगा अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.